welcome to another video तो आज के इस वीदियो में मैं आपको Metal स्कुर्ण का थोड़ा अप्डेट दूँगा हैना भी कुछे नों पहले ऑन्लिश कर से कर दो एक वीडेओ बनाए था और में पताया था कि Metal स्कुर्ण काफी अच्छे क की gepेक Lager है बट आज के दिन जैसा की देखा हमने मार्केट को आज इस नहीं थोड़ा नीचे रखने कट रही किया है आज के दिन सबस्यादा फॉल इस सेक्टर में आए था प्रॉक्स पॉइंट टू परसेंट ज्यादा का यहां पर यह कंडल बना है आज के दिन यह रेट कंडल और प देखते हैं कि हमारा मेटल सेक्टर में क्या बन रहा है तो स्टाट करने के लिए हम सबसे पहले हम देखते हैं है किस अ क्योंकि सबसे बड़ा आ जिसमें ही आया है इसमें और पूरा बहुत ज्यादा यह बेरिश कंडल है और वहां से सीधा नीचे ही गया है प्राइस और कल और इसमें माला क्या बन रहा है, यह है कि इसमें लेकिन आज जो सेलिंग होई है, उसमें वॉल्म काफी खम कम है, जो यह वाला होपर का मुझ्म अधर है, तो यह एक अच्छी बात है, तो अभी जब तक यह वाले जो लाईन है नहीं, इसका, मैं आपको ड्रॉब कर करें किया है तो अभी एक काफी जादा अच्छा सपोर्ट के काम करेगा पिछला भी जो पुल बैक दिया थे इंडाल को ने वहां से आके इसने उपर का मूव स्टार्ट कर दिया था तो अभी वाला जो पुल बैक ले रहा है यह यह भी क्यूंकि इसने एक और टेम है को ब्रेक करक आगे करें और दूसरी चीज जो है वहामें की वालूम पर देहान रहता है तो यह एक अच्छा साइन होता है मतलब चार्ट में स्ट्रेंथ होता है जैसे इस जोन में था यहां पर वॉल्यूम ज्यादा थे इन कैडल्स में पूल बैक के टाइम कम थे तो अगर सिमिलर्ली अ अगर हम यहां पर कम वॉल्यूम देखता है तो वह एक अच्छा साइन होगा इसके बाद अगर हम टाटर स्टील देखें तो टाटर स्टील भी स्ट्रॉंग ही लग रहा है चार्ट पर ऐसा कुछ उसमें खास वीक्नेस नहीं है जब तक यह वापस इस वाले जोन में नहीं जाता है जब तक ही अपना यह वाला जोन जब तक ही ब्रेक नहीं कर देखें यहां तक आकर अगर यह सपोर्ट लेक उपर चल जाता है तो इसका अप्रेंट कंटिन्यू हो जाएगा और पूलबक जेरूजिं यहां तक आय भी हो सकते यहीं से वापस कल के दिन से उपर का एँच्छ पता नहीं क्लियर लहीं लग रहा बट मैं नीचे के जून साब को बता रहा हूं कि गोधर चाड़ जाता है तो हमें अतना कोई स्टील का स्टॉक जिंदल सील के स्टॉक में देखे तो आज की दिन वॉल्यूम बाखी पिछले सारे दिनों से कंपेरेटिवली आज की दिन वॉल्यूम जादा थी और फॉल इसमें अब रॉक्स 2.84 परसेंट का और यह बिल्कुल ऑल्टाइम हाई से आया है तो इसका हमेरे लसके देखना होगा कहां तक आ सकता है ओर इसने सीधा मूवी काफिय आजये तो उसमें कोई लिक्त की बात नहीं है इसको हम देखते हैं क्या होता है बस इसमें यह है कि इस पूरे वालिटिलिटी कॉंट्रेक्शन के दौरान इसका वॉल्यूम काफी कम था और यहां पर भी इसको जब ऊपर का भी मूव स्टार्ट वह तो इसमें कुछ खास वह नहीं था मतलब बॉल्यूम उसमें उतना जाद इसमें यह वालिट वालिटील यहां पर पाफी अच्छा पड़ा और आज के विन कमपारीटिबली वालिम का कंडल कम ही है चोटा ही है तो इसमें भी कोई पैसा कुछ इसू नहीं है बागी विदानता वगरा सब में वही सीने सारे एक अप्ट्रेंड में है और जब तक यह आज है इसके उपर होल्ड कर लेता है इस वाल हाइए लोकी उपर तब तक इसको में अप्रेंड में मानेंगे यह यह अपर असे ही बना रहा है अगरियार क flock कर लेता है वॉल्यम इसका ठीट था कि वॉल्यम कुछ बहुत एक्सेप्शनल नहीं था आज के दिन तो हम देखते हैं फॉलो थुरू डे कल का कैसे रहते हैं इसको अच्छा वॉल्यम मिलता है या फिर नहीं मिलता है और हिंदुस्तान को पर इसा मैंने पिछली वीडियो में बताया था तो देखते हैं यहां पर यह सपोर्ट लेता है फिर और आगे क्या करता है वैसा अगर यहां से उपर का मुवमेंट स्टार्ट करता है अच्छे वॉल्यम के साथ और अपने मुविंग अबरेज की उपर होल्ड कर पाता है तो हिंदुस्तान को अपर में भी एक अच्छा व यह लिए खर वीडियो आपक अच्छे देखते बच्छेब पाता है तो हम मुवमें थाइन को अच्छे वी अड़कर वाचे वे शबड़ गयां, श्बेक्ट यह से सभीड़ कर दियुशए अच्छें ओक्र वाच्छे हैं यहां से सब्स्रेशन का वच्दिए का मुवमें